तो गेम शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग सिर्फ ताल की गेम ही देख रहे हैं और भी गेम मैंने बनाई हुई है दूसरे प्लेयर्स की, वो भी आप देख सकते हैं जाकर। तो आज की गेम है Mikhail Tal की। तो ये गेम 1956 में Sweden में खेली गई थी। तो Mikhail Tal इस गेम में Black pieces के साथ खेल रहे हैं और White pieces के साथ Szukszta Janusz। तो White ने शुरुआत की डी फोर से, knight F six, C four, G six, King's Indian defence, knight C three, bishop G seven, E four, D six. अगर White यहाँ से आगे जाकर डी फाइव करता है तो Mikhail Tal इस पॉन को ले सकते हैं और फिर White इस पॉन को कैप्चर करने जाता है तो फिर Mikhail Tal अपनी क्वीन को एक्सचेंज करवा सकते हैं। तो White ने कंटिन्यू किया एफ थ्री करके और Mikhail Tal ने किंग साइड कैसलिंग किया, bishop E three, E five, knight E two, C six, queen B three. तो White आगे जाकर इस डायगोनल पर प्रेशर बना सकता है और White का टारगेट यहाँ पर बी सेवन पॉन पर भी है। तो Mikhail Tal फिलहाल तो इस बिशप को डेवलप नहीं कर पाएंगे। तो Mikhail Tal ने ई टेक्स डी फोर किया, knight takes D four, D five और White ने इस पॉन को कैप्चर किया। C takes D five, C takes D five, E takes D five, knight C six और Mikhail Tal ने अपने Knight को सेक्रीफाइस कर दिया। तो ब्लैक ने खुशी खुशी इस सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया। D takes knight, rook E eight और Mikhail Tal ने बिशप को पिन कर दिया और साथ में क्वीन से Knight पर प्रेशर बनाया। तो अभी Mikhail Tal ने यहाँ पर सेंटर की दोनों लाइन ओपन कर दी है, तो Mikhail Tal आराम से सेंटर पर अटैक बना पाएंगे और White का किंग सेंटर में है। तो White ने पहले अपने किंग को एफ टू पर मूव किया और दोनों पर सपोर्ट बनाया, बिशप से Knight पर और किंग से बिशप पर। तो Mikhail Tal ने अपने रुक के बदले में बिशप को एक्सचेंज करवा लिया, रुक टेक्स बिशप। लेकिन White ने यहाँ से इस रुक को कैप्चर नहीं किया। White का किंग, White अगर यहाँ से इस रुक को कैप्चर करने जाता है तो White का किंग बहुत ही आगे आ जाता और फिर Mikhail Tal यहाँ से Knight जी फोर चेक दे सकते हैं और अपने Knight को सेक्रीफाइस कर सकते हैं। और Knight मूव होने के बाद White के Knight पर प्रेशर बनेगा बिशप और क्वीन से, क्योंकि Knight मूव होने के बाद बिशप का डायगोनल खुल जाता। तो White अगर इस Knight को कैप्चर करने जाता है तो क्वीन टेक्स Knight, किंग को एफ थ्री पर तो नहीं ला पाता, क्योंकि फिर bishop takes G four check, और किंग के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, किंग जी थ्री और फिर क्वीन ई थ्री चेक और किंग के पास यहाँ से दो ही ऑप्शन है। वाइट अपने किंग से बिशप को कैप्चर करता है तो एच फाइव चेक और किंग के पास एक ही मूव है और उसके बाद बिशप एफ सिक्स और चेकमेट ही है। और वाइट अपने किंग को भी मूव करता है एच फोर पर तो भी बिशप एफ सिक्स और फिर फोर्सफुली बिशप को लेना ही पड़ता और एच फाइव और चेकमेट। और ब्लैक यहाँ से अपने किंग को ई टू पर लाता है तो भी बिशप एच सिक्स करके यहाँ पर चेकमेट की थ्रेट होगी। और फिर उसके बाद किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है और, और किंग डी वन के बाद क्वीन डी टू चेकमेट की थ्रेट है। तो यहाँ से ब्लैक चेकमेट को बचाने के लिए अपनी क्वीन को सी टू पर लाता है तो फिर Mikhail Tal अपने बिशप को सेक्रीफाइस कर सकते हैं और ये दोनों डायगोनल बिशप से कवर है। अपनी क्वीन को डी वन पर भी नहीं ला सकता क्योंकि फिर क्वीन ई थ्री चेकमेट ही है। और वाइट अगर इस बिशप को ले लेता है अपने पॉन से तो भी रुक ई एट और फिर किंग के पास एक ही ऑप्शन है। वाइट अपने किंग को मूव करता है तो क्वीन एफ फोर और चेकमेट और वाइट अपने Knight को लाता है बीच में तो रुक टेक्स Knight और फिर वापस एक ही मूव है किंग के पास और फिर क्वीन ई थ्री चेकमेट ही है। तो चेकमेट को बचाने के लिए वाइट को रुक को लेना पड़ता, लेकिन फिर वाइट की क्वीन चली जाती। तो वाइट ने Mikhail Tal के रुक को कैप्चर नहीं किया और अभी भी प्रेशर Knight पर है और वाइट ने पहले रुक डी वन करके अपने Knight पर सपोर्ट बनाया। और अभी इस पोजीशन में वीडियो पॉज करके सोचिए कि Mikhail Tal ने क्या मूव किया होगा। तो Mikhail Tal ने Knight जी फोर करके चेक दिया और अपने Knight को भी सेक्रीफाइस कर दिया। तो आज मजा आ रहा होगा आपको। Mikhail Tal अपने पीसों को सेक्रीफाइस करते जा रहे हैं तब मजा ही आता है। तो आज क्या गेम बन रही है। वाइट के पीसीस है तो सही लेकिन कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं। तो अभी चेक है और किंग के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन है और Knight से रुक पर सपोर्ट है। तो वाइट अपने किंग को आगे लाता है तो, तो यहाँ से बिशप ई फाइव चेक और किंग के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है। किंग मूव होने के बाद Knight एफ टू और चेकमेट और डबल चेक में कोई पीस मूव नहीं हो पाएगा। अपने किंग को जी वन पर लाता है तो भी रुक डी थ्री और वापस थ्रेट किया है बिशप टेक्स Knight और चेकमेट। तो वाइट अपने बिशप से भी रुक को लेता है तो क्वीन टेक्स Knight और किंग मूव होने के बाद क्वीन एफ टू और चेकमेट। और वाइट अपने रुक से लेता है Mikhail Tal के रुक को, तो भी बिशप टेक्स Knight और चेक के बाद किंग के पास तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो रुक को फोर्सफुली लेना ही पड़ता। और फिर क्वीन टेक्स रुक और चेकमेट। और वाइट अगर यहाँ से जी थ्री मूव करता है तो भी क्वीन टेक्स Knight, किंग को आगे मूव करना पड़ता और फिर Knight ई थ्री चेक और किंग आगे नहीं आ पाएगा। तो किंग के पास दो ही ऑप्शन है जाने के लिए। और फिर किंग वापस जी वन पर जाता है तो Knight टेक्स रुक और डिस्कवर चेक क्वीन से आएगा। और किंग मूव होने के बाद क्वीन एफ टू और चेकमेट। और उसी तरीके से वाइट अपने किंग को एफ टू पर भी लाता तो भी यहाँ से Knight टेक्स रुक और डबल चेक है। और वापस अगर किंग जी टू पर जाता है तो क्वीन एफ टू और चेकमेट। और किंग ई वन या ई टू पर आता है तो भी चेकमेट आ ही जाता। क्वीन ई थ्री चेक और फिर फोर्सफुली बिशप या Knight को लाना पड़ता बीच में और क्वीन एफ टू और चेकमेट। तो वाइट ने पहले यहाँ से अपने किंग को मूव नहीं किया और पहले Mikhail Tal के Knight को कैप्चर किया। एफ टेक्स Knight और Mikhail Tal ने वाइट के Knight को कैप्चर किया। बिशप टेक्स Knight, क्योंकि Knight मूव होने के बाद बिशप का डायगोनल खुल गया था। तो Mikhail Tal नेक्स्ट मूव में अपने रुक को मूव करेंगे और डिस्कवर चेक बिशप से आएगा। तो ये बहुत ही डेंजरस होने वाला है वाइट के लिए। तो वाइट ने पहले Mikhail Tal के बिशप को ही कैप्चर किया। Rook takes bishop, queen takes rook. और अभी वापस वही थ्रेट है। रुक मूव होने के बाद डिस्कवर चेक क्वीन से आ रहा है और क्वीन पर प्रेशर बनता, तो उसी लिए वाइट ने पहले अपनी क्वीन को ही यहाँ से हटा लिया और अपनी क्वीन को डी फाइव पर मूव किया और क्वीन एक्सचेंजेस की ऑफर है। और अभी एक और बार वीडियो पॉज करके सोचिए कि Mikhail Tal ने क्या मूव किया होगा। तो Mikhail Tal ने रूक ई टू चेक दिया और अपने रुक को सेक्रीफाइस कर दिया और डबल चेक है, तो White Knight से रुक को नहीं ले पाएगा। और आपके लिए आज एक सवाल है कि आज की गेम में Mikhail Tal ने कितने सेक्रीफाइस दिए, वो आपको बताना है कमेंट करके। तो वाइट अभी अपने किंग को मूव करता है जी थ्री या एफ थ्री पर, तो चेकमेट ही आ जाता।
और जी थ्री पर भी लाता है तो भी क्वीन टेक्स जी फोर और चेकमेट। तो वाइट ने Rook Sacrifice को एक्सेप्ट कर लिया, किंग टेक्स रुक और Mikhail Tal ने अपना अटैक जारी रखा। और एक बात आप देख सकते हैं कि वाइट के पास मटेरियल ज़्यादा है और Mikhail Tal के दो पीस बाकी है एक्टिव होने, लेकिन यहाँ से बिशप टेक्स जी फोर आ रहा है तो बिशप मूव होने के बाद ये रुक खुल जाएगा। तो Mikhail Tal ने बिशप टेक्स जी फोर किया और किंग के पास जाने के लिए सिर्फ एक ही मूव है। वाइट अपनी क्वीन को लाता है बीच में तो वाइट की क्वीन चली जाती। तो वाइट ने अपने किंग को ई वन पर मूव किया, रुक ई एट चेक और किंग के पास कोई मूव है ही नहीं और Mikhail Tal की क्वीन हैंगिंग है। तो क्या खेल है Mikhail Tal का। तो अभी वाइट अपने Knight को तो बीच में नहीं ला पाता, क्योंकि फिर Knight मूव होने के बाद वाइट की क्वीन पर से सपोर्ट हट जाता और फिर वाइट की क्वीन चली जाती। तो वाइट ने पहले अपने बिशप को ई टू पर मूव किया और Mikhail Tal का final move rook takes bishop check और वाइट के पास दो ऑप्शन है। वाइट अपने किंग को मूव करता है तो फिर क्वीन एफ टू और चेकमेट, और वाइट अगर Knight से लेता है रुक को तो वाइट की क्वीन चली जाती और फिर एंड गेम में जाकर वाइट को रिजाइन करना ही पड़ता। वाइट अपने पॉन को पुश करता है आगे तो Mikhail Tal अपनी क्वीन को सी सिक्स पर लाकर ले सकते हैं इस पॉन को, और साथ में बिशप ने ये सी एट स्क्वायर कवर कर रखा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसी वजह से Mikhail Tal ने रुक टेक्स बिशप किया और इस मूव के बाद वाइट ने रिजाइन ही कर दिया। और ऐसी ही गेम्स देखते रहने के लिए चैनल पर बने रहिए।